हेलो एवरीवन, आपका anjisha studies में स्वागत है गाइस। आज हम देखेंगे हमीरपुर विकास खंड में भरे जाएंगे ग्राम रोजगार सेवक के पद। अब देखते हैं कौन से विकास खंड में ये भरे जा रहे हैं। देखिए, पंचायत समिति सुजानपुर हमीरपुर में खाली पड़े ग्राम रोजगार सेवकों के तीन पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। मनरेगा के तहत भरे जाने वाले इन पदों के लिए पात्र उम्मीदवार 21 सितंबर तक खंड विकास अधिकारी कार्यालय सुजानपुर में आवेदन कर सकते हैं। ओके, तो गाइस देखिए इसमें तीन पोस्टों को भरा जा रहा है। ओके, और आप 21 सितंबर तक खंड विकास अधिकारी कार्यालय सुजानपुर में आवेदन कर सकते हैं। ओके, और इसकी जो आवेदन करने की डेट है वो पाँच तारीख से शुरू हो गई, यानी कि आज से शुरू हो गई है। आप 21 सितंबर तक कर सकते हैं। ओके, तो गाइस नेक्स्ट पॉइंट, खंड विकास अधिकारी कार्यालय सुजानपुर से प्राप्त जानकारी के अनुसार ग्राम रोजगार सेवक का भर्ती अनुबंधन पूरी तरह से अस्थायी एवं सर टर्मिनल आधार पर मनरेगा के तहत होगा। ओके, चयनित उम्मीदवारों को तीन तीन ग्राम पंचायतों के समूह के लिए कार्य करना होगा। अभी देखिए, अगर अभ्यर्थी ने किसी भी पंचायती राज संस्थान, ग्रामीण विकास विभाग, वाटर शेड परियोजना, अन्य सरकारी उपक्रम या किसी भी अन्य संस्थान में कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में कार्य किया है तो उसे हर एक वर्ष के दो दो अंक प्रदान किए जाएंगे। अगर किसी ने भी कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में कार्य किया है, इन सब जो भी संस्थान हैं, तो उनको अगर आपने एक वर्ष किया तो आपको दो अंक मिलेंगे, अगर आपने चार वर्ष किया है तो उसके अकॉर्डिंगली आपके अंक ज़्यादा बढ़ाए जा सकते हैं। ओके, ज़्यादा जानकारी के लिए खंड विकास अधिकारी कार्यालय सुजानपुर के टेलीफोन नंबर, ये टेलीफोन नंबर है सुजानपुर का, जहाँ पे आप कॉल करके उनसे जानकारी ले सकते हैं। ओके, संपर्क कर सकते हैं। अब देखिए क्वालिफिकेशन क्या है इसके लिए। आवेदक कम से कम बारहवीं पास और मान्यता प्राप्त संस्थान से एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा धारक तथा कंप्यूटर डाटा प्रविष्टियों में दक्ष होना चाहिए। ओके, आवेदन पत्र के साथ दसवीं कक्षा और अन्य शैक्षणिक योग्यता से संबंधित दस्तावेजों की छाया प्रतियां, कंप्यूटर डिप्लोमा का प्रमाण पत्र, विकासखंड के स्थायी निवासी होने का प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, बीपीएल प्रमाण पत्र और अन्य प्रमाण पत्र जो हैं वो साथ में लगाने होंगे आप आपको। ओके, जैसे जाति प्रमाण पत्र हो गया, S C, S T, O B C, तो ये सब आपको साथ में अटैच करना होगा। ओके गाइस, तो देखिए ये, ये है इनका, अगर आप पोस्ट के माध्यम से भेज रहे हैं तो आपको ये यहाँ पे सेंड करना है और ज़्यादा बेटर ये होगा कि आप वहाँ खुद जाके फिल कराएं। जो भी लोकल कैंडिडेट्स हैं उनको ज़्यादा महत्व दिया जाएगा इन जॉब्स में। ओके, तो देखिए office of the chief executive officer, panchayat Samiti Sujanpur, tehsil Sujanpur, district Hamirpur, Himachal Pradesh. तो ये इसका एड्रेस है जहाँ पे आपको जाके अपने फॉर्म फिल कराने हैं। ओके, और इसमें देखिए गाइस इसमें आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन लिखनी है और एप्लीकेशन के साथ में अपने सारे फॉर्म को अटैच करके उनके पते पर यहाँ पे आपको जाकर फिल करवा के आने हैं। ओके, और इसमें अगर कोई सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए, इसमें किसी की भी, कोई भी अगर पर्सन अप्लाई कर रहा है तो उसकी सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए इसमें। ओके, और देखिए इसमें एक सेकेंड, और इसमें कोई भी आवेदन कर सकता है, लेकिन यहाँ पे लोकल जो कैंडिडेट होंगे उनको थोड़ा ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। ओके, तो गाइज़ ये है आज की।